विल्कम फ्रेंट्स तो चलिए देखते हैं आज का ड्राइंग जो बनेगा स्वास्तिक की मदद से आज हम बनाने वाले हैं अश्व का ड्राइंग याने की होर्स का ड्राइंग देखिए इस तरह से हमें स्वास्तिक निकाल लेना है द्यान से देखिएगा भारवाली जो सा आसान सा ड्राइंग है step by step देखिएगा देखिए उसका आगे वाला एक पैर तो बन गया बहुती सिंपल तरीके से अब इसी लाइन को आगे बढ़ाते हुए हम उसका दूसरा पैर बनाएंगे उसके दोनों पैर हवा में हैं कुछ इस तरह से हम यह हॉर्स दिखाने वाले ह हमारा जो अश्व है वो हम दिखाने वाले हैं देखिए इस तरह से दोनों पैर हो गए अब पीछे वाला पैर जो है वो इस तरह से यह जो गोला कार डंडी है स्वास्तिक की उसी में से हम निकालेंगे देखिए उसे हम आगे बढ़ाएंगे थोड़ा सा नीचे लेंगे इस इस तरह से तो उसका पीछे वाला पैर बन जाएगा थोड़ा सा बड़ा ये पैर होता है आप देखिएगा स्वास्तिक की उपर वाली जो डंडी है उसी को हमें पैरों तक जोड़ना है पिलकुल उसी तरह से हमें लेना है और यहाद तक इस तरह से जोड़ देना है देखिए उसका एक पैर हो गया अब हमें उस साइड वाला उसका पैर बनाना है तो पहले वाले पैर का ही हम आधार लेंगे थोड़ा सा तिर्चा करके दिखिए कुछ इस तरह से उसका उदर वाला पैर भी हम थोड़ा सा दिखता है वो दिखाएंगे मस्ती में दोड रहा है हमारा ये हॉर्स हमारा ये गोड़ा देखिए कितने आसानी से उसके दोनों पर बन गे पीछे वाले भी अब हम बनाएंगे उसकी लहरदार हवा में लहराती हुई पूछ यहाँ पर तो वह नहीं दिखेंगे अच्छी नीचे भी अच्छी नहीं दिखेंगी इल्कुल यहाँ से वह पूछ हमें अच्छी दिखेंगी तो इस तरह से वो ड्रा करेंगे महती संदर सा ये ड्राइंग होने वाला है द्यान से देखिएगा सिंपल तरीके से गोड़ा और गोड़ी भाइचानने के लिए द्यान से देखिएगा इसकी गरदन पर और पूछ पर ज़्यादा बाल हो वह गोड़ी और थोड़े कम बाल हो तो वह गोड़ा अब देखिएगा यहाँ से उसका पेट हम जोड़ देंगे इस तरह से अब उसकी गर्दन बनाएंगे स्वास्ति की इस वाले पार्ट में से बहुत ही सिंपल तरीके से देखिए कितने असाने से उसकी गर्दन बन गई उसी में से उसके हम कान बनाएंगे कुछ इस तरह से देखिए अब उसका चहरा बनाएंगे एक अर्द गोला का लाइन ड्रा करेंगे यहाँ पर और उपर एक डंडी ड्रा करेंगे इस तरह से और नीचे इस तरह से लेकर यहाँ पर उसका मूव अगरा हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल तरीके से उसका चहरा तैयार हो जाएगा त भग दा, तो हैसा नहीं होना चाहिए, पिर इस तरह से उसके सिर पर हम बाल बनाएंगे, तो इसकी गरदन पर भी कुछ लहराते हुए बाल हम बनाएंगे, अब इसकी गरदन पर बहुत सरे बाल है, तो यह हमारी घोडी हो गई। फिर भी हम इसे आश्यों कहेंगे, देखिए इस तरह से कितने आसानी से हमारा होर्स बन गया यह उसकी लगाम होगे रहा हम बनाएंगे यहाँ से बहुत ही सिंपल साई तरीका है एक दो बार आप इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा बना कर दिखिएगा पसंद आये तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा अगर आप नए हैं तो हमारे ड्राइंग टीचर सुरज चनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि डेली हमारी मुलाकात हो सके अब दिखिएगा स्वास्तिक के इस वाले हिस्से से हम उसकी पीट पर जो भुड़ सवार बैठता है उसके लिए आसन मगरे बनाएंगे कुछ इस तरह से मन चाहे डिजाइन साप इस पर बना सकते है और हमें स्वास्तिक का आकर भी तो चिपाना है तो इस तरह से हम वो ड्राइंगे हिंदु धर्म में स्वास्तिक का और अशुवा का गोड़े का भी बहुत ही महत्वा है तो इन दोनों को साजा करके हमने बहुत ही सुन्दर सा ये ड्राइंग बनाया ये दिखिए यहाँ पर गुड़ सवार को पर रेकने के लिए जगा बनाई हमने और ये वाले जो डंडी है स्वास्तिक की इस पर भी हम कुछ डिजाइन बनाएंगे ताकि वो भी छिप जाए स्वास्ति की मदद से स्वास्ति के आकार का आधारलेकर हमने ये अश्व और गोड़ा बना दिया आप भी बनाईगा जरूर अब हम इसे एक बार हम सुन्दर जरीके से कलर करेंगे deben दे चान्दी से आराम सीसे बनाईगा और अपने दोस्तों की साथ इसे जरूर शेयर कीज लगे अब यह और सा हमारा वाइट कलर में हम दिखा रहे हैं तो पूरा कलर करने की ज़रूरत नहीं है थोड़ा सा हम शाड़ो गेरा इसमें दिखाएंगे ब्लू कलर की आउटलाइन करके दिखिए तो थैंक्स पर वाचिंग जल्दे ही फिर से मिलते हैं